सर्वोदय ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी प्रिय विद्यार्थियों का एक बार फिर से स्वागत है। चलिए फाइनली दोस्तों, आज हम लोग का झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची के द्वारा आज क्लास इलेवेंथ भूगोल विषय का मॉडल सेट जारी कर दिया गया है। आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का जो भी मॉडल सेट के द्वारा क्वेश्चन जारी किए गए हैं विषय भूगोल में से, उस सभी का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो भी पूछा गया है बिल्कुल आसान है, आप देखिएगा, मिलाइएगा कि हमारा तैयारी कैसा है, हमने 40 क्वेश्चन में से कितना हम सही कर सकते थे, आप कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। तो देर न करके शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन बिल्कुल आसान दिया है, भूगोल का जनक या पिता किसे कहा जाता है? बिल्कुल आसान है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, एरेटोस्थनीज। क्वेश्चन नंबर दो कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृति नदी द्वारा निर्मित है? ऑप्शन बिल्कुल आपका आसान है, नदी द्वारा पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी गोखुर झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे विद्यार्थियों, निम्न में से कौन सा तत्व वर्तमान वायुमंडल के निर्माण व संशोधन में सहायक नहीं है? बिल्कुल एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा विभेदन। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है, काष्ठ प्रदेशों में भूमिगत जल का कार्य अधिकतर किस क्रिया द्वारा होता है? तो ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा डी, घुलन विधि द्वारा। आगे कहता है क्वेश्चन नंबर फाइव, तारों का निर्माण कितना अरब वर्ष पूर्व हुआ था? यह भी आपका एनसीईआरटी का सवाल है। क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, पाँच अरब वर्ष पूर्व। क्वेश्चन नंबर सी है, निम्न में से कौन सा प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता है? प्रथम श्रेणी का पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर वन बकरी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है, पृथ्वी की आंतरिक परत कोर का निर्माण किन तत्वों की प्रधानता पाई जाती है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा निकल एवं लोहा। फिर कहता है क्वेश्चन नंबर एट कहता है आपका कि विश्व का सबसे ऊंचा वृक्ष किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो विश्व विषुवतीय वर्षा वन जीवन क्षेत्र में, यानी इन इक्वेटोरियल फॉरेस्ट बायोम क्षेत्र में। आगे आपका आता है क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है, क्वेश्चन नंबर आपका नाइन कहता है, दक्कन ट्रैप किस प्रकार के उदागर का परिणाम है? तो बिल्कुल पता होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रवाह यानी कि फ्लो। क्वेश्चन नंबर आप लोगों का टेंथ कहता है, भारत के देशांतरीय विस्तार का कितना अंतर पाया जाता है? तो लगभग तीस डिग्री का। क्वेश्चन नंबर आपका इलेवेंथ कहता है, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो मॉर्गन, पार्कर और मैकेंजी तीनों ने मिलकर किया था, यानी ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है, भारत की मुख्य भूमि की उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? तो आपका ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। पूर्व से पश्चिम पूछेगा तो दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है, संवहनीय धारा सिद्धांत किसने दिया था? आर्थर होम्स महोदय के द्वारा दिया गया था संवहनीय धारा का सिद्धांत।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यमुना नदी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा एक गौण प्लेट है? तो आपका है सो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अरेबियन प्लेट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कहता है निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा के स्थान पर ज्वारनंद मुख बनाती है? तो ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा नर्मदा नदी। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है निम्न में से कठोरतम पदार्थ कौन सा है? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी कोरंडम। क्वेश्चन नंबर एटीन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे दक्षिणी स्थान है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर जो एटीन का आता है वो हो जाएगा आपका कन्याकुमारी। अगर पॉइंट पूछेगा तो इंदिरा पॉइंट होगा सर जी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कहता है भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? बिल्कुल हो जाएगा जोग जलप्रपात। आगे है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है जाड़े के आरंभ में तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में वर्षा किस कारण से होती है? ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा उत्तर पूर्वी मानसून के माध्यम से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कहता है कपास के उत्पादन के लिए सर्वोत्तम कौन सी मिट्टी है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा काली मिट्टी। सिंधु नदी किस सागर में गिरती है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सिंधु नदी बारे में पूछा है, ऑप्शन नंबर बी अरब सागर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कहता है चंदन वन किस तरह का वन का उदाहरण है एक प्रकार से अगर देखा जाए तो ये आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर ये पर्णपाती वन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आता है उत्तर भारत के मैदान में चलने वाली शुष्क और गर्म पवनें क्या कहलाती है? तो इसको कहा जाता है लू बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आता है निम्न में इनमें से किस राज्य कर्क रेखा गुजरती है? हमारा करेक्ट आंसर झारखंड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आता है किस अक्षांश पर इक्कीस जून की दोपहर सूर्य सीधी किरणें पड़ती है? तो option number twenty question number twenty six का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी साढ़े तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश रेखा पर, जिसे कर्क रेखा के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कहता है वायुमंडल में कौन सी परत संबंध मौसमी परिवर्तन से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा क्षोभ मंडल। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी एट कहता है वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की प्रतिशत कितना है? आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा seventy eight point eight percent. Question number आपका है सो ट्वेंटी नाइन कहता है इनमें से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ग्रीन हाउस गैस नहीं है पूछा जा रहा है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर थर्टी का आता है उत्तरी गोलार्ध में पवनों को दाएं और विक्षेपण होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा बी पृथ्वी के घूर्णन के कारण। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आता है महासागरीय जल के ऊपर या नीचे गति किससे संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा ज्वार से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आता है पृथ्वी की सतह पर गिरने वाले जल को रूप में क्या कहते हैं? इसे कहा जाता है वर्षण कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का आता है महासागरों में औसत लवणता कितनी होती है? पैंतीस ग्राम पर हजार ग्राम में होता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कहता है निम्नलिखित में से कौन सी किसी स्थान में तापमान को प्रभावित कर सकता है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कहता है निम्नलिखित में से किस मिट्टी की श्रेणी को खादर और बांगर आते हैं? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा जलोढ़ मृदा का होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कहता है निम्नलिखित में से वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा जल द्रव से गैस अवस्था में बदल जाता है? तो इवेपोरेशन यानी ऑप्शन नंबर सी वाष्पीकरण। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कहता है प्रकाश वर्ष किसका मापक है? तो ये मापक है दूरी का मापक है। क्वेश्चन नंबर आपका कहता है थर्टी एट कहता है आपदा प्रबंधन के अंतर्गत आता है, इनमें से सभी हो जाएगा, ऑल ऑफ द दिस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कहता है विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा होगा? प्रशांत महासागर, क्योंकि विश्व का सबसे गहरा खाई इसी महासागर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर लास्ट फोर्टी कहता है सूर्यताप की सबसे ज़्यादा मात्रा कहाँ पाई जाती है? तो इसका हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर वन भूमध्य रेखीय क्षेत्र equatorial region. Thank you students, अच्छा लगा होगा कमेंट कीजिएगा और जल्द ही आपका सारा सब्जेक्ट का सॉल्यूशन अभी तुरंत आपको भेजा जा रहा है, जरूर शेयर कीजिएगा। और जल्द ही आप लोग को क्लास इलेवंथ के लिए VVI question chapter wise all subject available करवाया जाएगा। Thank you.